Sushant singh rajput case को लेकर सीबीआई जांच की जो मांग है वो काफी जोर पकड़ रही है। ऐसे में क्या इसका असर बिहार के इलेक्शन पर भी होगा? क्या है पूरी खबर, मैं heena kumawat आपको Film Window पर बताऊंगी। दरअसल हर जगह से इस बात की मांग हो रही है कि सुशांत के केस की सीबीआई जांच होनी चाहिए और बिहार से ये मांग इसलिए भी ज्यादा है क्योंकि Sushant singh rajput बिहार से ही थे। ऐसे में अब बिहार के चुनाव आने वाले हैं। आपको पता है कि विधानसभा की जो अवधि है वो सिर्फ 29 नवंबर तक है और नवंबर में ही चुनाव होने हैं। लेकिन क्या सीबीआई जांच नहीं हुई तो इसका असर बिहार के चुनावों पर पड़ सकता है? प्रशांत पटेल उमराव है ये, जो practising advocate at Supreme Court of India है और इनका जो है वेरीफाइड अकाउंट है और उन्होंने एक बहुत बड़ी बात लिखी है। वो कहते हैं, Sushant singh rajput की हत्या मामले में सीबीआई जांच की मांग जोर पकड़ रही है। पूरा बिहार इस विषय पर एकजुट हो रहा है कि अगर सीबीआई जांच नहीं होती है तो चुनाव का बहिष्कार हो। जी हाँ, बिहार इस विषय पर एकजुट हो रहा है कि सीबीआई जांच नहीं होती है तो चुनाव का बहिष्कार हो। सलमान के साथ एकता कपूर और अनुष्का शर्मा का भी बहिष्कार हो, जो व्यावसायिक लाभ के लिए सरकार से नजदीकी दिखाते हैं। हालांकि वहां पर जो है सलमान करण की फिल्मों के बहिष्कार की पहले ही बात हो चुकी है और अब जो है अनुष्का शर्मा का भी नाम इसमें शामिल किया गया है। लेकिन उससे बड़ी बात जो इन्होंने कही है कि पूरा बिहार इस विषय को लेकर एकजुट हो रहा है कि सीबीआई जांच अगर नहीं होती है तो बिहार चुनाव का बहिष्कार होगा। ये प्रशांत पटेल उमराव है जो कि खुद प्रैक्टिसिंग एडवोकेट है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में और उन्होंने इस बड़ी बात का ऐलान किया है कि अगर सीबीआई जांच नहीं हुई तो बिहार के चुनाव का बहिष्कार भी हो सकता है। तो मुझे लगता है कि अगर इस केस में अब लगातार जिस तरह से सीबीआई जांच की मांग जो है हर जगह से बढ़ती जा रही है, हर कोई पीएम मोदी को, अमित शाह को लेटर लिख रहा है, टैग करके इस बात की डिमांड कर रहा है, मुझे लगता है कि ज़रूर इसको लेकर जो है बहुत ही जल्दी कोई खबर आ सकती है।